इस बार अगर हैदराबाद करेक्ट टाइम पर लोड नहीं पहुचा तो एक एक को पकड़ कर काट डालूंगा जा यह गा भाई अजा भाई कौन है यह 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 भाई चौपाल का व्यपारी कृष्णा इस चौपाल के व्यपारी को बोला कि टेक्स भरो तो हमको रुबाब दि और तू गया बे यह यह भाई टेक्स भरने को बुला तो बोलता है कि मैं नहीं भरूंगा क्यों बे तो टेक्स क्यों नहीं भर रहा है जिंदा नहीं रहना है क्यों आप को टेक्स क्यों देना है अगर ऐसे कश्ट दोगे तो भगवान माफ नहीं करेंगे किसी ना किसी दिन तुम्हें सबक मिलेगा भगवान यहां पर भगवान के सारे काम मैं ही फिक्स करता हूं भगवान के पास जो भी काम आता है वो सीधा मेरे पास आता है यहां भगवान मे अभी मैं तुझे जान से मारने वाला हूँ, देखता हूँ कौन सा भगवान तुझे बचाएगा वेई बसवा, बाई जी जादी, आप छोड़कर आएगे तो आपको लगा कि मैं नहीं आउंगा यहां क्यों आया, और यह कैसा गेट अप है करोना चल रहा है ना आज करिजिया जी करोना से बचने के लिए मैंने यह गेट अप ले लिया है करोना नहीं, गिरोना नहीं, तुपागल हो गया है तुम कुछ भी सोच लो, तुप करोना से ही मरेगा जी जाए और तेरे जाने के बाद, मैं यहां का केम मज़ा आजाएगा तेरा सड़ा हुआ चेहरा देकर मैं बोर हो रहा हूँ, जा जाकर DSP को फोन कर, जाता हूँ ललपपा को टैक्स नहीं भरेगा कहता है, इसका काम तमाम करना पड़ेगा, हलो ए ललपपा, मेरा नाम है रूद्रा, कौन है बे तू? बोला नाम है, रूद्रा हूँ, जा मैं बोल रहा हूँ, याद रख, या फिर लिख के रख ले, कल से मैं तरे लोगों को मारूंगा, और उसके बाद तुझे भी मारूंगा है, मजाग कर रहा है क्या तू? मजाग करने के लिए तू क्या मेरा साला है? असल बे तू? है कौन? क्या तुझे मेरे बारे में पता है? आराध्या प्रती बोधिताम भगवती नारायनी स्वयाम इसका मतलब जो भी जनम लिता है, उसकी मृत्यू निश्चित ही है बस यही है ललपपा, यही मैटर है, आल दे बेस्ट हां? है, गाड़े लिकाल! नमस्ते सर, जीजा जी, सर जीजा जी, दिमाग नहीं है क्या, क्रोनों टैम में आप हाथ मिला रहे हैं, दो गस दूर है नहीं, कितनी बर मैने आप से का जीजा जी, मारने के पले हाथ वो से ने टेस्ट कर लिया होता, कितनी बार बता हूँ आपको? डेसपी, फोन करने वाले के पूरी डीटेल्स चाहिए ओके सर, मैं समझ गया, जिसने आपको धमकी दी है, मैं उससे लिका राऊंगा उसका पता इसलिए नहीं लगाना है, कि वो मुझे मारना चाहता है, बल्कि इसलिए कि मैं उसे मारूंगा ओके सर एई, तिरे सर ने पलॉट लिया है ना, उसने ललपपा को टेक्स नहीं भरा है, तिरे सर को बोल की मुझे फोन करें समझ गया ना, भूलना मत कौन है तू? एई, कौन है तू? पीच रोड में बैक ने बैठा है? उसरा माचिस चाहिए था भाई, है क्या आपके पस? एई, तू मेरे से माचिस मांग रहा है, जानता है मैं कौन हूँ, ललपपा का राइट हैंड हूँ, बसवा नाम है मेरा, पूरा शहर मेरे नाम से कापता है, वो सब कुछ तो मुझे पता है, लेकिन अभी माचिस चाहिए भाई, ये ले, थैंक्स भाई, हाई, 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 ह हाई, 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 है, है, उस रुद्रा को कैसे भी ढूंडो, वो रुद्रा, कौन है वो, कहां है वो, अगर वो मुझे मिल गया, तो उसका सर धर्जाए, अलग कर दूजा, हाई, हाई, वो रुद्रा ठीक नहीं कर रहा है, मझे जानना है वो ये सब क्यों कर रहा है, मैं नहीं जानता कि वो ये सब किसके लिए कर रहा है, हाई, जाओ तुम लोग, पूरे शेहर में ढूंडो उसे, और जहां वो मिले उसे उठा कर ले आओ, जाओ झाल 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 बिना खाए पिए सोचते रहेंगे तो उसे जान से कैसे मारेंगे जाओ जान से मार दो अरे क्या बोल रही है तू तू जानती है वो कौन है समझ में नहीं आ रहा है कि उसे कैसे ढूंड़ो भाई आप टेंशन मतलो उसे कैसे पकड़ना है मुझे पता है हुआ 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 है हुआ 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 है देख लिया ना ऐसे खेलना है इतरा अच्छे से खेल बेनु तू बॉल डाल अच्छे से बेनु तू बॉल डाल आप यह क्या है मैडम जब से आया है तो अब से बस खाते ही जा रहा है यह इसका बेट है या फिर कुआ चलो ठीक है आज की प्रैक्टिस खतम होगी आप लोग जाईए यह बैट देकर जा अगली बार लाते समय इसे यूनिफॉर्म पहना कर लाईए मैं रियल एस्टेट ऑफिस से फोन कर रही हूं मैं राज श्रेटी बोल रहा हूं बोलिये प्लॉट यह पास लेंगे मुझे बात बताईए अगर आपका प्लॉट ले लिया और वो मर गया तो वैसे पैसा आपके पास आजाएगा और आपका प्लॉट भी सेल हो जाएगा प हाँ चल बैठ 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 एद्रवाज जाकर तुम्हां क्रिकेट की प्रेक्टिस कर सकता है ना यहार यहार यहां पर बहुत जरूरी काम है क्या काम है बताता हूं अरे अभी बोल ना अरे रुकना यार रुकना देशना हां बस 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 अरे क्या बना अंच्छा कर ले लोगे ने अपती बाइक क्यों रोब दिया यह सब करने किले तुम्हें यह जगर में लिए अरे भाई हम लोग तो यहां सोने के लिए यह जाना अदमी है इस बार अगर हैदराबाद करेक्ट टाइम पर लोड नहीं पहुचा तो एक एक को पकड़कर काट डालूंगा जा अचा भाई कौन अब यह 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 भाई चौपाल का वैपारी कृष्णा इस चौपाल के वैपारी को बोला कि टेक्स भरो तो हमको रुबाब दिखा रहा है भ अथ भूग गया भे यह यह भाई टेक्स भरने को बुला तो बोलता है कि मैं नहीं भरूंगा क्यों बे तो टेक्स क्यों नहीं भर रहा है जिन्दा नहीं रहना है क्यों आपको टेक्स क्यों देना है अगर ऐसे कष्ट दोगे तो भगवान माफ नहीं करेंगे किसी ना किसी दिन तुम्हें सबक मिलेगा भगवान यहां प्रभगवान के सारे काम मैं ही फिक्स करता हूँ भगवान के पास जो भी काम आता है वो सीधा मेरे पास आता है यहां भगवान मेरी याँखों में ही बसे है तुम बहुत अच्छे हो ना तो भगवान तेरे लिए अच्छा ही करेंगे अभी मैं तुझे जान से मारने वाला हूँ, देखता हूँ कौन सा भगवान तुझे बचाएगा, वे बसवा, भाई जी जादी, आप छोड़कर आगे तो आपको लगा कि मैं नहीं आउंगा, यहां क्यों आया, और यह कैसा गेट अप है, करोना चल रहा है ना आज करिजिया जी, करोना से बचने के लिए, मैंने यह गेट अप ले करोना नहीं, गिरोना नहीं, तु पागल हो गया है, तुम कुछ भी सोच लो, तु तु करोना से ही मरेगा जी जाएगा, और तेरे जाने के बाद मैं यहां का के मज़ा आ जाएगा, तेरा सड़ा हुआ चेहरा देकर मैं बोर हो रहा हूं, जा जाकर DSP को फोन कर, जाता हूं ललपपा को टैक्स नहीं भरेगा कहता है, इसका काम तमाम करना पड़ेगा, हलो, ए ललपपा, मेरा नाम है रूदरा, कौन है बे तू, बोला नाम है, रूदरा हूं, जा मैं बोल रहा हूं हो याद रख, या फिर लिख के रख ले, कल से मैं तरे लोगों को मारूंगा, और उसके बाद तुझे भी मारूंगा, है, मजाग कर रहा है क्या तू, मजाग करने के लिए तू क्या मेरा साला है, असल में तू है कौन, क्या तुझे मेरे बारे में पता है, आराध्या प्रती बोधिताम, भगवती नारायनी स्वयं, इसका मतलब जो भी जनम लिता है, उसकी अम्रतिव, निश्चित ही है, बस यही है ललपा, यही मैटर है, आल दे बेस्ट हां, है, आई, गाड़ी निकाल, जीजा जी, दिमाग नहीं है क्या, क्रोनो टाइम में आप हाथ मिला रहे हैं, दो गज दूर है नहीं, कितनी बार मैंने आपसे का, जीजा जी, मारने के पदे हाथों सेने टेस्ट कर लिया होता, कितनी बार बताओ आपको, डेसपी, फोन करने वाले के पूरी डीटेल्स चाहिए, ओके सर, मैं समझ गया, जिसने आपको धम की दी है, मैं उससे लिए कराऊँगा, उसका पता इसलिए नहीं लगाणा है, कि वो मुझे मारना चाहता है, बल्कि इसलिए कि मैं उससे मारूंगा, ओके सर, एए, तिरे सर ने प्लॉट लिया है न, उसने ललपपा को टैक्स नहीं भरा है, तिरे सर को बोल के मुझे फोन करें, ठीक है भाई, समझ गया ना, भूलना मत, कौन है तू, हे, कौन है तू, हे, कौन है तू, बीच रोड में बाइक ने बैठा है, उनसे रा माचिस चाहिए था भाई, है क्या आपके पास, हे, तू मेरे से माचिस मांग रहा है, जानता है मैं कौन हूँ, ललापपा का राइट हैंड हूँ, बसवा नाम है मेरा, पूरा शहर बेरे नाम से कापता है, वो सब कुछ तो मुझे पता है, लेकिन अभी माचिस चाहिए भाई, ये ले, थैंक्स भाई, हे, उस रुद्रा को कैसे भी ढूंडो, वो रुद्रा, कौन है वो, कहां है वो, अगर वो मुझे मिल गया, तो उसका सरधर से अलग कर दूजा, वो रुद्रा ठीक नहीं कर रहा है, मजह जानना है, वो ये सब क्यों कर रहा है, मैं नहीं जानता कि वो ये सब किस के लिए कर रहा है, है, जाओ तुम लोग, पूरे शहर में ढूंडो उसे, और जहां वो मिले उसे उठा कर ले आओ, जाओ, मिना खाए, पिए, सोचते रहेंगे, तो उसे जान से कैसे मारेंगे, जाओ जान से मार दो, अरे, क्या बोल रही है तु, तु जानती है वो कौन है, समझ में नहीं आ रहा है कि उसे कैसे ढूंडो, भाई, आप टेंशन मतलो, उसे कैसे पकड़ना है, मुझे पता है, अरे, चंटी, आज जो घटना घटी ना, लालप पा के आदमी का जो मर्डर हुआ, उससे लोगों में क्या बात्चित हो रही है, अरे, क्या बोलेंगे, जिसने मारा, वो मूड में था, और उसके आसपास जो लोग मौजू थे, वो भी मूड में थे, तो रुख जा, मैं पीस लेगे आता हूँ, ठीक है, ठीक है, समल के जाना, अरे, आते से में मेरली भी थोड़ा सा लेकर आना, इसके फोन में बहुत सारे लड़कियों की फोटो होगी, तो किसी भी एक लड़की की फोटो लेकर, एक L.I.C. पॉलिशी खुलवा देता हूँ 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 ना, हूँ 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 इस चब्लिच सब्सक्राइब, तो और आते से उसे भी थैसे घूब, आते भी थे खुला दूम अथ क्या हूँ 较 गानी थे है अढ़त? अरे चल्भ कैना हो सानल हूँ चान ओन स्यावत है, ता आतना ना जा में हो सा था तू नहीं किया ना यह बात अगर ललपा को पता चली तो जिन्दा नहीं चोड़ेगा हम पर विश्वास करके फिर एलाइसी पॉलिसी कौन मनाएगा देख लिया ना चला भूल जा आजा है तू मेरी मौत का मुरत रख बेवकूफ ससूर चल जा जा जाट मुझे नहीं तेरे स इस लड़की का नाम है प्रिया औरगें डोनेट संस्था में एमप्लॉई है जो मर गया उनके औरगेंस जो जिन्दा है उन्हें दे कर उनकी लाइफ में मदद की जाए ऐसा सोच रखती है यह इतना ही नहीं यह लड़की जीवहत्या की भी विरोधी है मैया एक किलो बिंडी देना नमस्ते नाक राज भाई नमस्ते एक गड़ी दनिया बत्ता देना आज क्या स्पेशल है जीवहत्या पाप है इस पेट में और कितना डालोगे तुम एक बात मुझे समझ महीं नहीं आती तुम लोग बेजुबान जानवर को कैसे खाते हो तुम तुम लोगों को कितना भी बोलो बेकार है भाया मेरी बिंडी दो यह लो बिंडी में स्वाद है यह लीजिए इसकास्टिंग कि एकक्स्क्यूज मीं सर्व मरने के बाद आप अपने ओर्गन को डोनेट कर सकते हैं क्यों जी मजाग कर रही हो गया मरने के बाद अपने अंग दान कैसे करभांगा अगर आप अचानक मर गए तो आपके कुछ बॉडी ओर्गन किसी दूसरे के काम आ सकते हैं सर्व स्पेशल पार्ट है जानती हो क्या है उसी हमेशा छुपा के रखा जाता है ची बड़ तमीज चल निकल यहां से टाइम वेस्ट हो गया सर सिटी में मुडर के बारे में ही बाते चल रही है यह मुडर किस ने किया है आप बता सकते हैं सर यह मर्डर किस ने किया है और क्यूं किया है मुझे कुछ भी नहीं पता अगर ऐसा है तो आपको टार्गेट करके वह आपको मार सकते हैं हेलो आपको एक साथ पता है वह हमारे जीजा को टार्गेट करके मारे उससे पहले हमारे जीजा कहीं ना मर जा मुझे यह डाउट है पहले ही मर जाएंगे मुझे डाउट है मैंने कुछ गलत कहा क्या है एक बिएट सेनेटेज कर लीजे आप मारिए इसलिए अपने साथ सेनेटेजर लेकर चलता हूँ सर अगर वो आदमी आपको मिल जाए तो आप क्या करेंगे क्या उसे जान से मारेंगे नो कमेंट्स हेलो हेलो आयम यह भी ना सीनू हिन हिन आने वाला सीनू बताइए मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं मुझे कोई मदद नहीं चाहिए बस ओडर दीजे यहां पर जो भी फ्री में मिलता है वह लेकर आओ हमारे कॉफी शॉप में पानी भी फ्री में नहीं मिलता हवा फ्री में मिलती है न वही कि वह बनवती कहीं गहीं का हाँ हिरो हिरो हिन हिनाने का साउन बहुत अच्छा था बहुत पसंद आया कॉफी पियोगे फ्री में तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ यू नॉच्छी एक काम करो कॉफी के लिए बेंडू कॉफी कॉफी बहुत अच्छी हो थैक्यू सो मच फॉर्ट कॉफी मैं तुम्हारा कर्ज कैसे उतारूंगा अगर बुरा ना मानो तो एक किस दे सकते हो मुझे पता चल गया है कि तेरा इरादा क्या है चल देगा यहां से तो ठीक है मेरी कॉफी वापस कर दे अभी तो मैं पी चुका हूँ कॉफी मेरे पेट में है मैं उसे ले लूँगा कैसे लेगा ऐसे लूँगा हम सारे बरावर है ना अहां सर बरावर है कर दो कर दो कर दो हलो ब्रो आप कौन सीनो मतलब यह नहीं आता हुआ सीनो मैं कब से देख रहा हूं तुम बहुत टेंशन में हो इस चाको में खून किसका कई तुम्हें चोट लगी है क्या बॉड़ी तो बिल्कुल ठीक है तुम्हारी वो क्या है वो सो गया है क्या कार के अंदर कुछ गर्वड है मेरी समझ में आ गया कम आन मैं तुम्हें ड्रॉप करता हूं मैं लिफ्ट दूंगा कम आन मेरे साथ आओ यूज मी ब्रो प्लीज आम येर फो हेल्पिं यू तुम्हें ब्रो तुम्हें बैटोगे मैं तुम्हें ड्रॉप करूंगा तुम्हें बस बैट्रोल भरवाना होगा तैस इट बोलो कहाँ छोड़ रहा है तरी यहल दिबाः ठीक है चलो आजाओ जाओ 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 बैठो ब्रो पेट्रोल का पैसा नहीं है ऐसा मत बोलना मुझसे आइनो यू और गुड़ बॉइ यहां पर है यहां पर है यह देखिए यह देखिए यह काम भी रुद्रा का ही है वो कमीना चाहें कहीं भी छुप कर बैठाव हो हम इसकी मौत का बदला जरूर लेगे तो छोटा है फिर भी तुझमें इतना गुसा है तो सोच मैं तुझसे बढ़ा हूं तो फिर मुझमें कितना गुसा होगा अगर वो मुझे मिल जाए तो मैं है भाई वो CCTV फूटेज चेक का है ठीक है भाई भाई और मैं भाई कॉफी शाप पर सिसी टीवी फूटेज चेक किया है जिसने मारा उसका चेरा साफ नहें दीख रहे भाई लेकिन जो बाइक चला रहा है उसका चेरा देख रहाए और जो भी बात चीत हुई है यह सब रिकॉर्ड हुआ है उस्स बाइक वाले यह ही ए भाई तेए नाम क्या है रे और ये क्या था हिनी ना मेरे घर का नाम है हिन खेनाता सीनू देख सीनू तेक सीनू नहीं हिन हिनाता सीनू कि पॉके सीनू रुद्रा कहा है कौन सा रुद्रा मैं नहीं जानता कौन है वो देखाओ यह क्या किया इसने इसने हमारे भाई कुमरा है ओके मैं इस जानता हूं यहीं सोचके मुझे इन्वाइट किया है ना यहां पर कि देखो उससे मेरा कोई संबंद यह सोच कि तुम मुझे उठा कर लिक रहा है लेकिन असल में मेरा उससे कोई संबंद नहीं है समझ गए आते समय कार में बहुत गर्मी लगी थी इसलिए आते समय मुझे को एसी वाली कार देना प्लीज ओके हाथ हटा रहने देना यार अच् नहीं पता मदर् करता हूं नहीं बता चाहो तो पूरे गाओं वालों को साथ ले कर गया था तो क्या कोई चाह से बता ने किरें कि अच्छा एक रुद्रा के साथ क्या संबंध है Śकी बोलो कि to किसम खालूंगा मेरा उसे कोई संबन नहीं है भाई इसे मर्दो वाला पनिश्मेंट दो भाई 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 सारा डाल दिया फिर भी कुछ नहीं बोदा उसने क्या भे मुझे चार पाच घंटे की मौलत दे दो मैं उसके बारे में सब कुछ पुदा करके बताता हूं बस दो घंटा ना तीन चार घंटा एक्स्ट्रा दे दो उससे स्याधा नहीं मागूंगा पनिश्मेंट अच्छा लगा ना अंदर तक हेल गया हूं भाई मुझे से आन हाई एक चोड़ी सी रिक्वेस्ट है चार पाच सुर्पने दीजे कहना कि जीब में एक पैसा भी नहीं मेरे पास प्लीज अरे बाम नहीं चाहिए बस दो घंटे ही दे दीजे जा जल रहे बहुत जल रहा है हलो अरे प्रिया हूस्तिस अरे मैं बात कर रहा हम लोग सिगनल पर मिले थे आप इतनी जल्दी भूल गई ओ आप आपका फोन आएगा मैंने सोचा नहीं था औरगन डोनेट्स करना चाहते ना मैं आपको डीटेल्स भीजती हूं अरे यार औरगन क्या चीज है मैं तो आपक जान तक दे सकता हूं हम हलो कुछ ज्यादा नहीं हो गया आपसे मुझे एक बात कहनी है मैं बोल सकता हूं वो क्या उस दिन जब मैं आपसे सिगनल पर मिला था ना तभी मुझे ऐसा लगा कि आप बिल्कुल तरी लोग सुनरी श्रीदेवी की तरह दिखती है अपने आपको अगरे आप मुझे फॉलो क्यों कर रही है असे है ना अप मुझे क्यों पडूर रहा हूं यह सब कुछ तो ड्क слова मतलब वो हम दोनों को फॉलो करवा रही है लगता है हम दोनों का मजबूत रिष्टा बनने वाला है अच्छा तो डीग है फिर आये गले मिल लेते हैं ना आओ उसके ज़रूरत नहीं है हम लोग जुस्ट फ्रेंड्स हैं यार नौ अभी तेक नहीं मिला रखो यहाँ पर अरे बोल ना सब मिलाके ए शंकर अभाई लगता है वो आसानी से नहीं मिलने वाला तीन दीन गुजर चुके हैं जे भाई हमें कुछ और करना होगा अगर इसी तरह रोज रोज हमारे आदमी मरेंगे तो शेहर वालों को लगेगा कि हम कमजोर हो चुके हैं और उनके बीच हमारा खौप कम हो जाएगा बाई कैसी बाते कर रहा हैं आप हाथ लगया तो वहीं काट के भैग देंगे हरे रुद्रा मिलेगा तो ही उसे मारोगे ना जी जा आप बात कर रहे हो ना इसलिए खामोश सब्सक्कार आज थेरा मुख तोड़ दूंगा है सोरी सोरी ऐफ शार्मियुला बॡ़र जी मैं शादी के लिए दिए तो dwa कर दिया इतना बुरा तो हूं नहीं मैं है लो है यह सब देश में बहुत सारी लड़किया है यही थोड़ी यह तुम यहां अरे प्रिया जी आप यहां कैसे मेरे भाई को क्रिकेट खिलना है जिद कर रहा था यह इसलिए यहां ट्रेनिंग के लिए लेकिन तुम यहां मिल जाओ के यह एक्सपेक्ट नहीं किया देख लिया ना यह सब तो डेस्टिनी का ही काम है अब इसके बारे में क्या क भाइया आप यहां के कोच हो क्या अरे भाइया मत बोल बच्चे क्योंकि रिष्टा जुड़ने के बाद ना तुझे मुझे किसी और नाम से पुकारना पड़ेगा क्यों सज़ना प्रिया जी पॉगलों जैसी बाते मत करो अरे यह कोच तेरे लिए ठीक नहीं है पर तुम्हारे लिए ठीक हूँ अच्छा क्या ठीक हूँ यही की फ्रेंडशिप करने के लिए मैं बिलकुल ठीक हूँ ऐसा कह रहा हूँ फ्रेंडशिप तो हम करी सकते हैं ना वैसा कोई सीन यहां नहीं है तुम जाकर अपना काम तो आजा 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 हम लोग वेलते हैं चला आजा यह फ्रेंट फॉट वेर आगे कर यह बैक फॉट आप बॉल जैसे आएगा तो डिफेंस कि हम समझ गया ना एक हुम चला प्रैक्टिस कर अरे यह दो शॉट को ना ऐसे मारते हैं कि एपी में विपक्ष पार्टी को दूसरे का सवर्थन कहां जा रहा है तू बाहर जा रहों भी यह फॉन में अब बटन दबाते ही दस मिनिटों में कनपा भाई मैं जो बोल रहा हूं वो ध्यान से सुन मुझे ऐसा लग रहा है कि रुद्रा का अगला टार्गेट तू ही है तू घर में ही रह बाहर जाने की जरूरत नहीं है भाई डरते क्यों हो अगर वो मिल गया तो उसे चांस से मार कर आपको उसे गिफ्ट में दूंगा है चुप रहे हैं यह इतना आसान नहीं है वो जो बोल रहा है वही करके दिखा रहा है इसलिए मेरी बात बानो और चुपचा पंदर जा मुझे थोड़ा काम है वो खातम कर क्या आता हूँ ललप्पा को टेक्स टाइम पर देना होगा अगर नहीं दिया तो सब को जान से मार दूंगा हलो मैं हूँ तेरा बाप रूद्रा है तू है कहा चुपकर बैठा है तू वहाँ पर मुझे ढून रहा है और मैंने यहां तुझे मारने का मूरत बनाया है क्या समझ रखाए तूने तू मुझे मारेगा पारूगा तो मैं तुझे हिम्मध है कि मैं कौन हो अगर तुझ में हिम्मध है तो आना आउंगा बे और आने के बाद तुझ पर लिखूंगा रिप आर आई पी रेस्ट इन पीस है बॉक्स तुझे अप्च्छल स्क्रापना लुड़न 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 झाणाई। B.S.P. अगर मैं मन बना लूँ तो कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी अरे तुम लोग एक आप भी तको पकड नहीं पा रहे हो तुम लोग किसी भी काम के लाइक नहीं हो अब कैसे करोगे नहीं पता एक घंटे के अंदर वो या उसकी फोटो मेरे सामने होने चाहिए मैंने अपने भाईयों की लाशे देखी है उनकी चिता मेरे सीने में जल रही है जीजा, जीजा, अब ये एक अपडेट मिला है कैसी अपडेट? क्रोना की वैक्सिन आ गई, अब कोई भी लगा सर, कनपपा को कोई फॉलो कर रहा था सिसीटीगी फूटेज में वो आदमी रिकॉर्ड हुआ है सर लगता हो उसी ने कनपपा को जान से मारा है अगर ऐसी बात है तो वही रुद्रा है दिखाओ, जल्दी मुझे दिखाओ ये दिखी सर हेई, भाई, इस बीच मेरे भाई के साथ किसी का जगड़ा हुआ था क्या इसके साथ भाई का संबन था भाई, इधर तो कोई जगड़ा है, मौडर नहीं हुआ लगता है हमें बहुत सोच समझ कर चलना होगा जी जा, हमारे बहुत सारे दुश्मन बाहर गोम रहें जी जी मास्क और सैनिट्रेजर नहीं रखते हैं अपने पास आपको पता है ना आदमी को दो गज की दूरी पे रहना चाहिए अगर ऐसे सठ के रहेंगे, कुरुना नहीं, तो क्या करीना आएगी पहले सही हम लोग फ्रस्ट्रेशन में हैं, अगर जादा बोलेगा तो नीचे फिक दूगा बेवकूफ तुमने देखा ना हमने उसके बारे में पता लगा ही लिया डेस्पी अब कुछ भी करके तुझे इसे पकड़ना ही होगा हम सब जानते हैं कि आज कल बच्चों में भी किड्नी की समस्याएं हो रही है आज हमारे साथ एक ऐसे इंसान खड़े है जिन्होंने एक बच्ची की जान बचाई है इस बच्ची को एक नई जिन्दगी दी है तो बताईए आज आपको कैसा लग रहा है मेरी बेटी आज रुद्रा सर की वज़े से ही बच्ची है और जिन्होंने किड्नी डोनेट की है उनका कर्स्तों में अपनी जिंदगी में कभी चुका नहीं पाऊंगी तो बताईए आपने क्या मदद की है साथ अरे मैंने कोई मदद नहीं किया एक्चुली एक दिन एक लड़की की मौत हो गए थी तो उसके घरवालों का नंबर मैंने इसकी मा को दे दिया अब देखो मरी हुई लड़की की कड्नी काम आगे बस इतना ही तो किया है मैंने किसी के काम आना अच्छा होता है ना तो यह एज आ नाइस काई ठीक है चिंटू मैं चलती हुआ ठीक है दीदी मैं जा रही हूँ चल मुझे देख भी नहीं रहा है तु इधरा आज इतना लेड़की हो गया यले रुद्रा ज़रा सुनो तो एक मिने ना तुमनों प्रैक्टीस करते रो हाई प्रिया क्या है इतना भाव क्यों खा रहे हो कौन मैं ऐसा कुछ नहीं है हां ठीक है हम बैट के बात करते हैं अब बताओ क्या बात है नाथिंग तुम ही बताओ है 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 चिंटो ने बताया क्या है प्रिया एक बात बता नहीं है हां बोलो ना तो तुम्हें पहली बार देखा तभी ठान लिया था कि शादी करूंगा तो तुमसे करूंगा है लव यो प्रिया आज है लव यो तू कौन बात कर रहा है बोलो सबसे पहले तुम मेरा पैसा मुझे वापस कर दो समझ गए मेरे बेटे मां बोलो पालतु की बाते बात में कर लेना अभी हम लड़की देखने आये हैं ठीक है मां ओके मेरी तो किस्मत ही खराब है कैसे है भाईया हा चोटी ध miner ठीक हूं या ठीक है या ठीक हूं यह पेणि न तुम भी बैठो आनें मैं ऐसे ही ठीक हूं रहे बात कुछ बाह चास बाट करनी है आपकी बेटी और मेरे बेटे की शादी की बात हुई थी ना भाया वो सब तो बात बच्पन में हुई थी ना आप तो वो शादी के लिए राजी भी नहीं है और इसे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगी मुझे उसे मनाना आता है मैं उसे मना लूँगा इतना आसान नहीं आप मेरे बारे में जानते नहीं है वो मुझे पचपन से लाइक करती है वो मुझे मना नहीं कर सकती यह वो अंदर है ना मैं उसे मिलकर आता हूं प्यूटी बेबी आम कमिंग मां तुम इनसे बात करो मैं आता हूं गैथ तुम्हारे लिए हम दुनों की बात कर रहे हैं और वैसे भी मेरे जैसा हैंडसम नड़का तुमको कहां मिलेगा इसलिए ब्यूटी जुब चाप तुम हां करतो अच्छा जब दर्वाजा बंद कर क्या अभी करता हूँ बाइ माँ अंदर क्या हुआ बेटा ऐसा मैटर पहले बताना चाहिए था माँ अब घर चलते हैं देखो माँ पहले घर चलते हैं बेबी को मैं से आद पसंद नहीं आया हूँ अरे बाबरे तुम्हारी बेटी बेबी नहीं बवाल है है पूरी डिटेल्स लेकर आया हां भाई तो जल्दी से बता आपने अपनी पूरी लाइफ में लगभग कितने मडर्स कियोंगे आपको कुछ याद है बचपन या चपन चपन भाई हम लोगों ने जो भी मडर्स किये हैं उन फैमलीज में कोई लड़का बचा नहीं था मैंने जिस लड़की का रेप किया था उसका लवर है क्या नहीं भाई उससे भी जुड़ा हुआ नहीं है तो फिर कौन है वो और हमें क्यों टार्गेट कर मिला क्या वो पता नहीं कहा है नहीं मिल रहा है भाई बहुत धूंड़ा उसे परकूफ वो मुझे टार्गेट करके इसी शहर में है उसने घलत किया बहुत बड़ी घलती की उसने एक बार अगर वो मेरे हाथ लग जाए तो मैं उसका सीना चीर कर चील कवे को खिला दूंग तुम्हें बता है मैं क्या फील कर रही हूं बताओ कैसा लग रहा है तुम्हारी वज़े से मेरा दिल इस वर्ट खुशियों से भरा हुआ है समंदर जितना गहरा है हमारे प्यार की गहराई भी उतनी है अच्छा तुम बताओ तुम्हें कैसा लग रहा है मुझे हम दोनों प्यार के बंदन में जपड़े हुए हैं एक लड़का और एक लड़की पास-पास रहने की जो खुशी महसूस करते हैं इससे पहले वो मैंने नहीं की थी कि है यह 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 नहीं है चल जाए जाना चाहिए वो रुद्रा किसी भी हाल में हमसे बश्कर जाना नहीं चाहिए करेंगे जाए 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 कोरोना के सिंप्टम से भाई हॉस्पिटल जा रहे हैं कोरोना यह तो बाहर क्यों गुम रहा है चल जा अहां बाबुराव अच्छा वो लड़की मुझसे मिलने के लिए तो आ रही है ना क्या हुआ कब तक आएगी वैसे तेरी लोकेशन दिया उसे वह पूंचती ही होगी ठीक है मैंने सुन लिया फोन रख दे यह नम्मुना फिर आ गया एक नंबर का विवकूफ है एक वाटर ब अच्छा तो आप है कुमारी जी प्लीज बैठिये बैठिये ना उस बाबुने तो फोन पर बोला कि लड़की किसकी होगी लेकिन ये तो पूरी कथिस साल की दिखाई दे रही है आप भी चाली से कम नहीं लगते तो तुमारे जोग बोला आप से पहले कॉफी ओर कीजिए वो नहीं ओडर करेंगा पहले ये बताईए कि क्या आपके हाँ है वह हम बात में बात करेंगे पहले कॉफी मंगवाओ वो ओडर नहीं करेगा तुम जैसे आदमी के साथ मुझे चादी नहीं करनी जा रही हूं एक्स्क्यूज मी तुम हाँ बोलोगी इसलिए 20 रुपे का मै तुम मेरे 30 रुपे हुए है मैं पैसे कभी नहीं छोड़ता इसलिए पहले तुम मेरे 30 रुपे वापस करो जल्दी लाओ तुम्हारी तो जिन्दगी में शादी नहीं होगी हाँ ठीक है तुझा हलो वो किलर मेरे सामने बैठकर चाए पी रहा है मेरे आने तक उस पर नजा अहां भाई ठीक है भाई आपके आने तक एक अब चाए पिलू ना भाई आप पैसे ओनलाइन पे कर दो ना अच्छा तो यहां आकर दे देना अब तो तु गया तेरा आज काम तमाम तुझे आज कोई नहीं बचा सकता हौता हौता है ऐख भाई भाई हाथ में तुझे तुन आख वाई किधर गया एए आजा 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 जा एधर देखता हाँ आजा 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 एए आजा आजा हाँ का आजा ए Lifुट गार का ऑा हाँ प्लव, वह एट पिस पार्ग झाइना, ये वार्ग पिस पार्ग उड़ता है व्लवार अजय को अप्लवता है प्रोफ एट उप्लवार विस पार्ग ँझे प्लवार लग अज़ लग अज़ हरा रहा अग्या रहा धर मां का एंक चाण्या करें कहां हो तुम लोग पकड़ लियानों से जल्दी मेरे पास लेकर आओ भाई सब को मार कर निकल गया या जा कहां तुम लोगों को मारा उसने आखिर वो है कौन जो इस तरह से तुम लोगों को मार कर निकल जा रहा है कल तुम्हें लेकर जाएंगे तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा है कर कटी दुम्हें लोगों कर में लोगों को मार जाएंगे तुम्हें है रहा है क्टान भाई डहा है हलो लॉरी के साथ आटो का एक्षिएंट हो गया है किसको जादा चोट पहुंची लॉरी को उसे पॉलिसी लेने का बोल देना फॉन्रेक चल क्षिसक्षी ऐगा है उसे प्यार कर ठीटकर कें तो लोगों की साथ दोस्ती घरे कि तो जिआ अच्य वोगी दॉस्कि तंड ही अपना मुव बन कर और निकल यहां से पता नहीं क्या बोले जा रहा है इसे लड़की वाले देखने आने वाले थे लेकिन कोई नहीं आ रहा है इसलिए फ्रस्टेशन में ऐसा कर रहा है तुम आजा आए तुम आ यार बिना बोले यहां पर आ गई तो क्या मुझे ठीक है आओ बैटो अब बात क्या है दो दिनों से ना कॉल किया और ना मेसेज का कोई रिपलाई दिया क्या हो गया है किसी दूसरे काम में थोड़ा बीजी था हां तुम्हारी लाइफ में मुझसे ज़्यादा इंपोर्टेंट और एक्या है मैं ही सबसे ज्यादा इंपोर् समझ के ना समझ के ना हुआ है वह दीज तो मैं देखता है था कर दो भाई हाधिर है यह भाई हाथ के चरवा में हाजिर है है कौन और मुझे क्यों टार्गेट कर रहा यह जानने के बाद मैं तेरे टुकडे टुकडे करके फेग दूगा है इसे हमारे अड़े पर लेकर चलो अब है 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 यहां है है अ अ staff इयर बड़ी कर दो और यह तारो है है ही इह इष तरहु पिलिए BE एती है अ है य्य इए जारो में वाइ बार आ जब से आया हूं तब से देख रहा हूं क्या हूं तुमने चो काम किया है ना वो सब मैं जान चुकी हूं तुमने चो मुर्डर किये हैं उसके बारे में पता है तुमने गैसे पता चला तुम टेंशन मतलो मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा तुम किस से प्यार करती हो जानती हो पता है मैं तुमसे मिलने के लिए क्यों आया हूँ वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता है तुम एक मौडर की लवर हो अगर ये बात उसे पता चली तो ललपपा तुम्हारे और तुम्हारी फैमिली के टुकले टुकले कर देगा अगर तुम्हें यकिन नहीं है तो तुम खुछ जाकर उससे पूछ लो तुम आखिर हो कौन? ललपपा के लोगों को क्यों मार रहे हो तुम्हारी बहुत बड़ा क्रिकेटर बनूगा ऐसा सोचा था ठीक उसी समय शहर में ड्रक्स का धंदाच जोरो से चल रहा था शहर में ड्रक्स का कारोबार तेजी से चल रहा है ड्रक्स की वज़े से एक छोटी बच्ची का रेप भी हो गया है दसवी क्लास के बच्चों से लेकर इंजिनिरिंग के बड़े बच्चे तक ड्रक्स ले रहे हैं फिर भी इसकर कोई कारवाई नहीं की जा रही इस विशे में पुलीस और सरकार क्या कर रही है ये सोचकर आम जिंदा परिशान है इस विशे में बात करने के लिए हमारे साथ सेशाद्री जी है शेशाद्री जी आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे अब हम और क्या बोलें बच्चों से लेकर बड़ों तक हर कोई ड्रक्स ले रहा है सरकार इसे रोकने में पूरी तरह नाकाम है अगर दोश्यों को पकड़ कर पुलिस जेल में डाल दे तो बहुत अच्छा रहेगा ये है इस शहर के हालात कैमरमेन रमेश के साथ जानवी आज हमने जो अरजन्ट मिटिंग रखी है उसका कारण है सिटी में जो ड्रक्स भीक रही है उस पर फोकस करो ऐसा ओडर आया सो ड्रक डिलर्स ड्रक सप्लायर उनमें से किसी को भी नहीं छोड़ना है सब को पकड़ना चाहे कितना बड़ा आदमी हो गोड़ मैं पॉइंट यससर अरुद्रा हां सर कॉंग्रेट्स किसलिए इसा क्या थैंक यूँ थैंक यूँ थैंक यूँ सो मच मुझे थैंक यूँ क्यों बोल रहे है तुम्हारा हार्ड वर्क तुम्हारा गेम के ओपर फोकस आई पेल में सेलेक्शन के लिए ही तो चाहिए एनिवे कॉंग्रेट्यूलेशन्स थैंक यू सर थैंक यू सो मच यह बात मुझे अपने पापा को बतानी है पापा मैं आई पेल में सेलेक्श हो गया हूँ ऐसा क्या सज बोल रहे है तुम्हां पापा अभी कोच सर बोल कर गए बहुत कुशी की बात है पेटा यह देख बगल में चंटी भी बैठा है उसे भी बता दे सूपर अबॉल भाई है भाई आई पिल में सेलेक्शन हो गया ह ब्रोड़े सेक्सी दिख रही हो ना अब इट बोलता क्यों नहीं मैंने तो मुझे देखे बिना नहीं रह सकता अब ठीक है नहीं मैंडम मुझे मारना मुथ मैंडम तुम मेरे पचास लाक रुपय कब और कैसे चुकाएगा मुझे ये जानना है वाम की बातों में मुझे कोई इंटरस्ट नहीं है जो भी मेरे साथ धोखा करता है उसे मैं सीधा माल जबरदस्थ है हाँ इद्रवाद अच्छी तरह से पहुचा देना देदी, ड्रक्स को लेकर यहां की पुलिस बहुत चोकरनी हो गई है उनकी आखों में धूल जोकना ही तो है अपना टालेंज एमपी, मुझे एक कॉर्पोरेटर का बना रहे हो अभी से कॉर्पोरेटर के हो, तुम तो ड्रक्स में करोन रुपए कमा रही हो ना पैसे अलग है और राजनेती अलग वैसे मैं तुम्हें कॉर्पोरेटर ज़रूर बनाऊंगा, ओके डार्लिंग तांक यू डार्लिंग तो अभी हम विरा दीदी की रिल्स बनाएंगे, रेडी दी बाबा यह सब क्या है बेटी, घर में ऐसा वीडियो बिनाने के लिए मना किया था ना आक्टिंग मुझे पसंद है पापा यह सब पागालपन छोड़ो बेटा, चलो मैं तुम्हें कॉलेज छोड़ देता हूं आजाओ फोन रख ले एक मिनट हाँ हलो वीना, मैं एक शौड़ फिल्म बना रहा हूं, क्या तुम उसमें एक्टिंग करना चाहोगी आक्टिंग, हाँ, ओके, ओके, आब बट कारेक्टर डीसेंट तो है ना नमस्ते, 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 कल हमने एक फाइल भी जुआई थी, आपने साइन नहीं किया, आप जो बात करें वो मीट फेक्टरी के बारे में ही है ना, हाँ वही, ओ जो जमीन है वो पचास हेकड की है, और आप जो मांग करें वो पर्मिशन, अगर मैंने दे दी तो समझ ल ताके के रहने वाले जो लोग आराम से जीरें उन लोग के साथ मैं अन्याए करूँगा, तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कर से, हमारे दंदे से उनका क्या नुकसान होगा, मीट फेक्टरी से जो दुरगंद आएगी, वो वहाँ हवा में जहर की तरह पहल जाएगी, वहाँ प किस तरीके का बिजनस है, आप जहां मीट फेक्टरी के लिए मांग कर रहे हैं न, वहाँ बगल में एक अयपा स्वामी का मंदिर है, अयपा स्वामी मंदिर तो एक पवित्र स्थान है, इसलिए मैं आपको ये परमिशन नहीं दूँगा, एई, तुझे क्या, जो बोल रहा ह वो करना चोड़ के कुछ भी बोल रहा है, हमें चांते हो, लालपा, लग्कींग आफ यानम, साइन करने में लेट हुआ तो, लेट बेंकट हो जाओगे, आप लोहों की डरसे में साइन नहीं करने बारा, आप कहीं और जाएए, अब तो साइन करेगा या नहीं करेगा, जाल एक बात और हाँ, उसको बोलना मत कि अपनी फिल्म में बेट सीन से, ठीक है रहा है, हाँ, एक्सक्यूज मी, हाई वीना, कम, हेलो, ये है फिल्म के हीरो, क्या कहा, ये हीरो है, इसका चेहरा देखकर लग नहीं रहा कि ये डालोग बोल पाएगा, हेलो, बेट स्टार हूँ, ये लड़की फ्रेश है क्या, पहली बार फिल्ड में आई है, अरे वीना, क्या है कि इस सीन में न, टायलोग नहीं है, सिर्फ बेट पर सोना है, ओ, अच्छा, स्टोरी क्या है, और सीन क्या है, फिर्स सीन में हम तुम दोनों का बेट शेरिंग शूट करने वाले हैं, जब ह ऐसा कुछ भी नहीं है, वीना, शे, मुझे आना है नहीं चाहिए था, मैं ये सब काम करने के लिए यहां नहीं आई हूँ, इडियर्ट फेलो, वीना, मिरी बाफ करो, अरे ये क्या, वो लड़की चली गई, फिर मैं रोमैंस किसके साथ करो, वो लड़की चली गई, अब कर ये कैसी स्मेल यह तो ड्रक्स है क्या है इसमें यह तो ड्रक्स है ड्रक्स है इसमें ड्रक्स कहां से आई बोल लेकिन ड्रक्स है चल बार निकल गाड़ी से बार निकल इस ड्रक्स से मेरा कोई सम्मन नहीं है, असल में ये मेरे कार में कैसे आया है, मुझे नहीं पता, क्यों बे, हम बेवकूफ लगते हैं, कहां से आया है, हम पता लगा लेंगे, तुझे थाने चलना होगा, ए लक्षमार, गाड़ी में बढ़ा, मैरी बात तो सुनी है, ये मेरा कहां से आया, इत्के असानी से तुझे चुछे लंगे नहीं, बता तेरे साथ कौन कॉन है, बोल, कब लाया, कहां से लाया, बोल, पचास से पच्पन करोड का पाँच किलो हिरोईन, बहुत बढ़ा धंदा है न ये, बता तेरे साथ और कौन है, बता ना, सच्छ बोर रहा ह मेरा और ड्रक्स का कोई समद नहीं है मेरा विश्वास किजिए अच्छा ऐसी बात है तो यह तेरी कार में कैसे आया यह मुझे भी नहीं पता से जब तक तु सच नहीं पताएगा हम तुझे छोड़ेंगे नहीं है रामना एक आत्मी भेज रहा हूं इसका काम कर देना ठीक है जा तेरा काम हो जाएगा धन्यवाद भाई भाई फैक्टरी के लिए वो साइन तो क्या हुआ फैक्टरी के साइन का मैंने जाकर वार्निंग भी दिए उसे वो वैंकेटे साइन करने को तयार नहीं है बड़ो जाएए चुपोजा एक दिन गावन चलो चल कर देखते हैं, ठीक है, नमस्ते, मेरा नाम ललप्पा है, मुझे आपसे एक बात कहनी है, आपसे पहले जो आफिसर थे, वो मेरे काम के बारे में अच्छी तरह जानते थे, लेकिन पहली बार, आज मुझे इस आफिस में आना पड़ा है, लगता है आप मुझे नहीं जानते हैं, वो सब जाने दीजिये सर, मेरे भाई ने बताया कि आपने साइन करने से मना कर दिया, जी हाँ मना कर दिया, तो तो अब मैं बोल रहा हूँ साइन करो, आपके बोलने से कितना पैसा चाहिए बता, वो भी मुझे नहीं चाहिए, अब क्या करेंगी, तो मुझे तेरे बारे में सूचना पड़ेगा, लेकिन अगर तुने मेरी फाइल पे साइन कर दिया, तो आराम से अपने घर जा पाएगा, नहीं तो तेरी लाश चाहेगी, लगता है मेरी बात इसके समझ में आ गई, अब यह जरूर साइन करेगा, अच्छा, तुम मुझे जान से मार डालोगे इस डर से, मैं साइन कर दूँगा, तुम यह सोच रहे हो न, मेरी सर्विस में मैंने तुम जैसे बहुत लोगों को देखा है, लेकिन मुझे नहीं देखा तुने, मेरी ओफिस का टाइम अब पूरा हो गया, क्रिष्णा, जी सर, आज ओफिस बहुत गंदा हो गया, इसे अच्छे से साफ कर देना, क्लीन कर देना, ठीक है सर, हलो, सर मैं ललपप, हाँ, बोलो ललपप, अभी पीच रोट पर मैं एक मडर करने की सोच रहा हूं, देखो ललपप, अभी हमारी रूलिंग पार्टी है, इस बार अपोजिशन बहुत स्टॉंग है, और कुछ ही दिनों के बाद, इलेक्शन भी होने वाला है, पीपल्स पा सर, तो इलेक्शन खत्प हो जाने दे, अभी तो मल्डर करना चोड़, कुछ और ही सोच ले, तो आप उसका ट्रांसफर करवा दिजे सर, उसे आएवय भी कुछी दिन हुए है, वो रेविन्यू मिनिस्टर का रिष्ठदार है, तो हम उसका ट्रांसफर कैसे कर सकते, कुछ मैं यह सब नहीं जानता सर, लगिन अगर आपने मेरा काम नहीं किया, तो मेरा मीट फैक्टरी का बिजनेस पर बाद हो जाएगा, ठीक है, तो फिर तू किसी और तरीके से उसे जान से मार दे, तेरा नाम नहीं आना चाहिए, ठीक है ना, ठीक है सर, मुझे नहीं बहुता है, सर, केस फाइल करके कोट भेज़ दो, ओके सर, डियस पी योगी सर, ड्रग केक्स के बारे में पूछ रहे थे, उसने कुछ बोला किया, नहीं सर, कितना भी मारो, कुछ भी नहीं बोलता है सर, हर क्रिमिनल ऐसा ही करता है, हमें उससे उगलवाना ही ह का, चलो, सर, लोग खोलो, इतनी मार क्यों खा रहा है तो, मैं तुससे आखरी बार पूछ रहा हूँ, उस ड्रक्स की सारी डिडियल दे दे मुझे, नहीं बताया तो इसी पुलिस टेशन में मार डालूगा तो चे, हमारे देश में बस यही प्रॉब्लम है सर, मैंने कुछ नहीं किया, हम जैसे लोगों को डरा धमका कर, जो हम लोग नहीं किये होते हैं, उसे आप लोग कबूल करवा लेते हो सर, यह करेक्ट नहीं है सर, हमारे सिस्टम ही गलत है, यह लगता है ऐसे सशनी बोलेगा, कि इस फाइल करके कोट भेज़ दो इस सर, वीना, बोलिये नेक्स्ट येर तुम्हारे पढ़ा ही पूरी हो जागी, तो आगे क्या करने का सोचा है, सोच रही हो कि शादी कर लेती हूँ, ऐसा क्यों, तू और तेरा पती मिलकर फिर क्या रील ही बनाते रहोगे, तुने तो बात बहुत सीधी कर दी, जब छोटी थी तब तो बहुत श अरे बापरे, ऐसा मत करना बेटा, तेरे लिए कोई अच्छा रिष्टा देखकर, मैं ही शादी करवाऊंगा, ठीक है ना, ठीक है, वीना, हाँ पापा, तेरे लिए गुड न्यूज है, वो क्या पापा, तेरे एक बच्पन का साथी था ना, राघा उसे जानती है ना, कुंड़ी भी मिलवा दिए, कुंड़ी भी मिलवा दिए, इतनी जलबाजी, क्यों पापा, उसके बारे में अच्छे से पता किजिdefined, हाँ मैंने सब पता किया है, सब ठीक है, बस तेरे मर्जी चाही है, जैसी आपकी मर्जी परिशान मत हो, यार पुलिस ने मुझे मारा इसलिए परिशान नहीं हूँ जो गलती मैंने नहीं कि उसके लिए जेल में हूँ उसी बात का दुख हो रहा है अरे सब बैट टाइम है यार आज तुझे आई पिल में होना चाहिए था लेकिन तुझे आज जेल में है कितनी अच्छी स्मेल आ रही है रे खाले कितनी अच्छी स्मेल आ रही है रे चंटी तुने स्मेल बोलो तो मुझे कुछ याद आया जब मैं घर से निकला उस समय में मेरे गार में कुछ नहीं था पूरी कार खाली थी लेकिन जब चेक पोस्ट में पुलीस चेक करी थी तब उनके हाथ ड्रक्स लग गया इसका मतलब वहाँ कुछ ना कुछ तो हुआ है ए तू एक काम का है आसपास में वहाँ पर CCTV कैमेरेज होंगे चेक करना कोई तो गलू मिली जाएगा ठीक पता करता हूँ उसे यहीं पर तो उस दिन पकड़ा गया था लेकिन कहीं CCTV कैमरा नजर नहीं आ रहा लेकिन स्पाट तो यहीं है अरे चलता थी कैमरा यह दिखिये बस यह काफी मेरे बेटे को बाहर निकालने के लिए बहुत मुश्कल से CCTV फूटेज करके आप मेरे घार आ जाए हमारे लिए उतना ही काफी होगा केस रिओपेन करने के लिए कहीं देखा ऐसा लग रहा है ना मैं वही हूँ मैंने ही रखा था हलो ठीक है मैं देख लेता हूँ मैं सवल्व करना है बी कैरफुल ओके डार्लिंग मैं संभाल लूंगी मैं नहीं कार में ड्रग्स रखा था पुलीस ने तेरे बेटे को पकड़ के लिए कर इन्फरमेशन निकालने की बहुत कोशिश की उसके बाद मैंने तुम लोगों की जानकारी निकाली मुझे पता था कि चेक पोस्ट की घटना के बारे में तुम पता करोगे और यह एविडेंस दिखा कर अपने बेटे को बाहर निकाल कर मुझे अंदर करवाओगे यही सोच रहे हो ना तुम वह भगवान मेरे वेटे को नियाय दिलवाने के लिए ही मुझे रास्ता दिखा रहे उससे बाहर निकालूंगा और तुझे अंदर डलवाऊंगा वेरी गुड यह सब करने के लिए तुम जिंदा रहोगे तब करोगे करें देतरी अर करेंगे ली variety अर्श टुम जासे पार ए oke oke, मिciendo बाइए, को तो तुम है, दुम है है! अजो दो तो एपको बादे तू दू जाओंगान। वीना एपी बर्द्डे टू यू भी ना थांक यू पापा थांक यू मॉट एपी बर्डे टू यू एपी बर्डे टू यू अपनी बेटी का जन दिन जबर्दस्त मना रहा है तुम नेरे घर में क्यों आया हो तुम क्या सर हम लोग यहां आये तो आपको बुरा लग रहा है क्या तो और क्या साहिन तो आपने किया नहीं पर केक तो खिला सकते हो न चलो सब घड़ से बाहर निकलो सर आपकी बेटी तो बहुत खुबसूरत है इस जट से बात कर वना चपल उतार कर मारूंगी टॉरत होँ अच्छा नहीं लग रहा है बात में बाहत अच्छा लगे आप यह चोड़ा अच्छा लगे का रिया है थो अधिन तो तो मेरे बारे में ठीक से नहीं जानने का परिणाम देखा न तुने बिचारी के साथ बहुत बुरा हुआ इनकी मौत के बाद क्या होगा प्रीमी के साथ भाग रही थी माबाप ने मना किया तो इसने माबाप को ही मार दिया मुतपपा पूरी बात समझ गया ना आप बाई तो शुरू हजाए पापा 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 क्या हुआ अब तरह खाना क्यों नहीं खाया तुने इतनी मासूम लगती है और अपने सगे माबाप को ही मार डाला अब सारी जिंदगी जेल में सड़ेगी तू बाहर निकलने की तो भूल जा समझ गई कोड का टाइम हो रहा है सब लोग तुझे फासी देने की मांग करें आप को थासे है तुझे तुझे फी तुझे आपकाश्व सेढस्वाब्स अःब सारी तुझे देने की मांग को अचापकर प्क्राइम्स को प्राद़ रही जश्तुझे सुझे ऎरूल ऑफ तुझे अखने की तुझे बाहीं झाल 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 305 वाला क्यादी कब रिलीज हो रहा है? कल मैडम ओके ठीक है, इस फाइल को रेडी कर दो एक्स्क्यूज मी मैडम येस? मुझे वीना से मिलना है वीना और तुम्हारा क्या संबंध है? शी इस माइ फ्रेंड मैडम ओके, यहाँ पर साइन कर दो और वेट करो कौन हो तुम? और मुझे से मिलने क्यों आये हो? मैं हूरूद्रा, मैंने भी गुना नहीं किया था फिर भी मुझे तुम्हारी तरह जेल हो गई थी पता चले कि तुम्हें फांसी की सजा हुई है तुम्हें मेरी एक हेल्प करनी होगी करोगी? क्या? मेरे पापा को मारने वाली एक हुरत इसी जेल में है उसे तुम्हें मारना होगा मैं? मैं उसे के मारूँगी? पापा मैं IPL में सिलेक्ट हो गया मुझे बहुत खुश हो ही बेटा उस दिन जब मैं घर से निकला तब कार में कुछ नहीं था पुलिस जब चेक्पोस्ट पर चेक कर रही थी तभी उन्हें वो पैकेट मिला और उसमें ट्रक्स था जेल से बहार आने के बाद मुझे पता चला कि वो दूसरे ट्रक्स केस में जेल के अंदर गई है मैं उसे बहार मार सकता हूँ लेकिन वो अभी अंदर है तो उसे मारने का एक मौका मिला है और ये मेरे लिए आखरी ओप्शन है बताओ, तुम्हें कितने पैसे चाहिए मैं दूँगा प्लीस, मेरे लिए उसे चांद से मार दो तेरे बदले के लिए मैं उस औरत को तो मार दूँगी पर मुझे पैसो की ज़रूरत नहीं तेरी ही तरह मुझे भी किसी से बदला लेना है उसे तू बाहर मार दे अगर तू जबान देता है कि तू मेरे दुश्मन को मार देगा तो मैं भी तेरी दुश्मन को मार तूँगी क्या हुआ तो तुम्हारे साथ? मेरे फाइल पे साइन कर दिया तो आराम से अपने घर जा पाएगा तो ये रिवेंच जील तेरे लिए ओके है? क्य है पनुश्मन कहतादा? कल तुम्हें लेकर जाएंगे तुम्हारी कोई आखरी इच्छा है मुझे रुद्रा नाम के आदमी से मिलना है रुद्रा हमारी डील के मताबिक मैंने उस औरत को मार दिया अब ये मत भोलना कि तुछे मेरे दुश्मन को मारना है नहीं भी ना मैं अपना बादा नहीं तोड़ूँगा और आज के बाद तुम्हारा दुश्मन वो मेरा दुश्मन इट्स मैं प्रॉमिस प्रॉम्हास लगरा दुम्हास तुम्हारा बदला उसने पूरा किया उसका बदला तुम पूरा कर रहे हो एक इंसान दूसरे इंसान को मारे ये सही कैसे हो सकता है तुम्हारे साथ जसने अन्याय किया है वो इंसान राक्षस है लेकिन तुम भी ऐसे किसी और को मारोगे तो तुम भी राक्षस ही हुए ना मतलब मैंने जो किया वो गलत किया क्या हन्रेट परसंट गलत है गलत काम करने वालों को सजा दिलाने के लिए कानून है लेकिन तुम कानून के पास जाना छोड़कर इस तरह सब को मारते फिर रहे हो क्या कर रही हो कानून वानून के बारे में मुझे समझा रही हो क्या जो मुझ पर गुजरी वो तुम पर गुजरती ना तो तुम भी ऐसी रियक्ट करती मेरी तरह तुम भी लोगों को मारती फिरती तुम सही नहीं हो रुद्रा तुम भी करेक्ट नहीं हो चलो जाओ यहां से एई शेंकर कहा हो तुम लोग जल्दी आओ आता भाई बोली भाई क्या हुआ भाई पता लगाओ कि इस समय रुद्रा कहा है और उस कमीने को घसीट कर मेरे पास लेकर आज हर हाल में उससे मरना ही होगा है चलो तुम लोग तुम भी चल रहे चलो आज आज आज़ा चलो प्रिया एक बार बोल दिया ना प्रिया ट्राइटो अंडस्टैंड तो मुझे नहीं कर सकते हैं देखो हमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो अन्याई ही तो है प्लीज समझने की कुछ प्लीज समझने की कुछ प्लीज प्लीज छोड़ो से अगर पास आए तो जोना से मढ़ानूगा समझ गई ना चलो यांसे चलो यांसे चलो नहीं रोत्रो है है चलो रोत्रा हाँ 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 ही राज तु मेरे हाथ लग ही गया अब देख ठीक से देख तेरी मौत तेरे सामने खड़ी है मुझसे बंगालिया मेरे भाईयों को जान से मार दिया ऐसा करके तुने मुझे पुरे शहर में बदनाम कर दिया है आखिर तु है कॉन में तेरी मुझसे दुश्मनी क्या है अगर तु जबान देता है कि तु मेरी दुश्मन को मारेगा तो मैं तेरी दुश्मन को मारूंगी बहुत अच्छा बहुत अच्छा है रिवेंज एक्सचेंज स्टोरी लेकिन यहां पर ललप्पा है ललप्पा का नाम सुनते हैं समुद्र भी थर्राने लगता है और तुने मुझसे मुझसे बहुत लुक टालिए Temper Zuff पो पो आचलН झाल ाचे़ एएएएएएएएएएएएए हाग ішछ पो आफ अाण आज रहें पाज रहें रहें सुन रहें रहें Whoa! Heeey! Heeeeey! मैं समझ गई कि तुम ही सही हो sorry for misunderstanding it's okay Priya कर दो झाल अगि है झाल कि तुम है कि तुम है कि तुम है झाल झाल झाल